फ्रेंड्स, आज की जो केक देख रही है ना, तो इस पे मैं macarons से डेकोरेशन था जो मुझे ऑर्डर आया था फ़ोटो में। अब macarons मैं कहाँ से लाऊं? macarons एक ऐसा इस तरह से दिखता है, macarons कलरफुल होता है और इसे आलमंड फ्लोर से बनाया जाता है, एग वाइट का मराइन बना के। लेकिन eggless cake चाहिए था तो एक्वाफाबा भी मेरे पास नहीं था। और मैंने कैसे बनाया मैं आपके साथ शेयर करूंगी। एक्वाफाबा मीन्स कि काबुली चने को जब हम उबालते हैं और उससे जो लिक्विड बचता है पानी, उसी को गाढ़ा करके एक्वाफाबा रेडी किया जाता है। वो मैं आपको बताऊंगी, आप यदि comment box में लिखोगे कि मुझे चाहिए तब। तो यहाँ फ्रेंड्स मैंने इसे बनाया केक प्रीमिक्स से। एक कप प्रीमिक्स लिया, मतलब मैंने उसे रिप्लेस किया पिक्चर को कंप्लीट करने के लिए और वैसा दिखने के लिए, मैंने बस सेम सेम तो नहीं बना। एक कप प्रीमिक्स में मैंने आधे कप पानी लिया, थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मुझे प्रीमिक्स को ना एक थिक बैटर की तरह बनाना था, क्योंकि ये फैलना नहीं चाहिए था। केक की कंसिस्टेंसी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए थी, अदरवाइज़ वो लुक नहीं आ पाता, टेस्ट तो ऐसा नहीं आएगा और लुक भी प्रॉपर नहीं आएगा। लेकिन मुझे उसे रिप्लेस करना था और इनिशियल मुझे बनाना था, केक को खूबसूरत दिखना था। तो मुझे कस्टमर ने बोला कि आप जैसा करना चाहें आप कर दो, लेकिन एगलेस होना चाहिए और एक्वाफाबा मेरे पास था नहीं। मैंने उनसे बोला कि ऐसा ऐसा होगा, यदि मैं पूरा आपको macarons दूंगी तो कॉस्टली जाएगा। फिर ये जो था मैंने उसे बीट किया, फाइव की स्पीड पे मैंने cake batter, like cake batter but थोड़ा सा थिक था उससे, मीन्स कि ब्राउनी जब हम बनाते हैं वैसा होना चाहिए। उसे बीट किया, <coughs> ये कलर चेंज करेगा तो इसमें मैं ऐड करूँगी एक चौथाई कप कोई भी वेजिटेबल ऑयल आपको ऐड करना है जिसमें कि कोई स्मेल नहीं होने चाहिए बस। तो ये ठीक दिख रहा है ना आपको, ऐसा ही थिक कंसिस्टेंसी में ये होना चाहिए। अब मैं ऐड कर देती हूँ इसमें ऑयल, ताकि जैसे कि हम लोग बनाते हैं ब्राउनी वगैरह में बटर यूज़ करते हैं, तो ये मैं एक एक्सपेरिमेंट कर रही थी, मैं प्रॉपर देख रही थी कि ये बन पा रहा है कि नहीं बन पा रहा है। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, ये रेडी हो गया है। अब मैं इसे पाइपिंग बैग में डालूंगी, क्योंकि वो पिंक कलर का मैंने जो मेरे केक के ऊपर जो डेकोरेशन वाला आइटम था वो पिंक कलर का था, macarons बोल लीजिए उसे, तो वो पिंक कलर का था। बहुत लोग देते हैं जिसमें कलरफुल भी रहता है। तो कभी-कभी मैं लोटी चोको पाई से कर देती हूँ, लेकिन कस्टमर जब नहीं मानते, बोलते कि नहीं मैं एक्स्ट्रा पे नहीं करूँगा, तो then मैं वहाँ पे ये आजमाया, मैंने मैंने कोशिश किया कि मैं इसे बना लूँ। तो यहाँ मैंने थोड़ा सा वेनिला एसेंस डाला। और फ्रेंड्स ये वीडियो आपको भी काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि आजकल जितने भी ऑर्डर्स आते हैं ना, ये रहता है ज़्यादातर फैंसी केक के ऊपर रहता है। तो अब यदि हम macarons बनाने लगेंगे तो केक काफ़ी कॉस्टली जाएगा, क्योंकि उसमें आलमंड फ्लोर है। और यहाँ देखिए फ्रेंड्स, मैंने पिंक कलर डाल दिया। अब पिंक कलर डालने के बाद थोड़ा सा पानी मैं इसमें और ऐड करती हूँ, ताकि ये मैं बीट नहीं कर पा रही हूँ स्पैचुला की हेल्प से।
और यहाँ ये कंप्लीट हो चुका है। आप चाहे तो इसे फ्लेवरफुल भी बना सकते हैं, जिस फ्लेवर में आपको बनाना है ना वो एसेंस थोड़ा सा इसमें यूज़ कीजिए और इसके अंदर जो फिलिंग दीजिए उसका क्रश यूज़ कर दीजिए। यहाँ पाइपिंग बैग मैंने लिया, पाइपिंग बैग जो है वो ऑलरेडी कट किया हुआ था मैंने, मतलब कि ज़्यादा बड़ा मत कट कीजिएगा, नहीं तो वो जो साइज़ है काफ़ी बड़ा बन जाएगा। अब इसमें मैं डालूँगी बैटर जो मैंने रेडी किया है, और उस बैटर को डाल देने के बाद फ्रेंड्स ये बैटर मैं इसके अंदर पाइपिंग बैग के अंदर डाल दूँगी, क्योंकि ये ठीक है तो काफ़ी इजी नहीं है डालना, थोड़ा सा टफ है। आ, मतलब आप स्पून की हेल्प भी ले सकते हैं, ऐसे मैं स्पैचुला की हेल्प से ही डालूँगी। तो छोटी-छोटी चीज़ों को मैं आपको शेयर कर रही हूँ। और यहाँ पाइपिंग बैग में मैंने इसे फिल कर लिया। इसी तरह जितना आपको इंग्रेडिएंट इसमें फिल करना है बैटर को उतना फिल कर लीजिए, ताकि आप जो मैंने decoration डेकोरेटिव आइटम बनाया है, मैं तो नहीं कहूँगी कि वो macarons है, बस macarons की तरह हल्का फुल्का दिख रहा है। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, ये पाइपिंग बैग में मैंने डाल दिया और एक ट्रे में जो है मैंने बटर पेपर डाल दिया है अच्छे से। और उसके बाद फ्रेंड्स यदि बटर पेपर आपके पास अवेलेबल नहीं हो तो मैंने बटर पेपर की वीडियो भी शेयर किया कि how to make butter paper at home. बस आपको टिप करना है, जिस तरह से मैं इस तरह से बना रही हूँ ना, बस उतना ही डालना है, ज़्यादा बड़ा बिल्कुल मत कीजिएगा क्योंकि अभी ये फैलेगा और बड़ा हो जाएगा। और दूर दूर आपको बनाना है, यदि आप करीब बनाओगे तो ये आपस में स्टिक हो जाएगा। तो इसी तरह से मैंने दूरी दूरी पर कुछ ड्रॉप्स देख रहे हैं ना, कितने इतने बड़े बड़े दिए हैं और उतने बड़े बड़े बने थे जो मैंने केक के ऊपर आपको दिखाया। तो इसी तरह से मैंने पाइपिंग बैग की हेल्प से इस पूरे ट्रे को फिल कर लिया। थोड़ा सा और बैटर बचा है तो मैं दूसरे ट्रे में भी कर दूंगी, मेरे पास ट्रे है। और इस तरह से टैप कर दीजिए। अब इसे आपको पंखे के नीचे रख देना है, अब डायरेक्ट इसको अवन में अभी बिल्कुल नहीं डालना है। तो वो देखिए लास्ट वाला जो है ना थोड़ा करीब हो गया है, तो हम I think वो चिपक जाएगा, मुझे जहाँ तक लग रहा है। दस मिनट तक मैं इसे रखूँगी बाहर, तब तक मैं दूसरा ट्रे भी जो है उसे फिल कर लेती हूँ। और इसमें भी मैंने जैसे तैसे जहाँ पे मुझे जगह आया थोड़ा दूर कर करके मैंने डाल दिया बैटर को। और इस तरह से देखिए फ्रेंड्स किस तरह से मैं ड्रॉप कर रही हूँ, उसी तरह से बिल्कुल आपको करना है, बीच में प्रेस करना है और एक शेप देना है ताकि वो राउंड शेप में हो जाए, जैसा कि macarons दिखता है वैसा। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स इसे इसी तरह से मैंने पूरे बैटर को कंप्लीट किया, जितना मैंने एक कप का बनाया था ना, एक कप हल्के हाथों से टैप करना है, ज़्यादा टैप मत कीजिएगा नहीं तो काफ़ी ये पतला पतला और बड़ा बड़ा हो जाएगा। अब मैं इसे जो पहला मैंने बैच बनाया था उसे पहले फिंगर आपको स्टिक करना है, फिंगर में ये नहीं लग रहा है, यानी कि ये अब अवन में जाने के लिए रेडी हो चुका है। बस इसे हम डालेंगे अवन में। अवन में हम इसे 140 डिग्री सेल्सियस पे डालेंगे। बस थर्टी मिनट तो हो ही गए, थर्टी मिनट के बाद ये पक गए थे अच्छे से और मैंने निकाला। और देखिए फ्रेंड्स ठंडे हो जाएंगे जब, तब आपको इसे बटर पेपर से निकालना है। तो ये मतलब मैंने ऐसे ही रख दिया, चार पाँच घंटे के बाद मैंने इसे बटर पेपर से निकाला था।
से ये जितने भी थे शेप वाले आ, मैंने कलरफुल, और आपको जिस कलर में बनाना हो वो कलर आप डाल सकते हो। बस मैं आपके साथ एक आइडिया शेयर कर रही हूँ ताकि आपके कस्टमर का जो फैंसी केक है वो भी बन जाए और कॉस्ट भी बहुत ज़्यादा ना जाए। और यहाँ देखिए फ्रेंड्स, इसे मैंने सबको आउट कर लिया है और सावधानी से कीजिएगा नहीं तो ये टूट जाएगा। अब इसके बीच में जो है ना, आप कोई भी क्रीमिंग आप चाहे तो इसे Chocolate से फिल कर सकते हैं या फिर बटर आइसिंग से फिल कर सकते हैं या फिर Whipped क्रीम से भी उसमें कोई भी फ्लेवरिंग एजेंट मिक्स करके, फ्लेवरिंग क्रस्ट मिक्स करके आप उसे फिल कर सकते हैं। तो इस तरह से पूरे macarons शेप के इस बिस्किट को बोलिए या फिर केक को बोलिए, मैंने निकाल लिया। और यहाँ देखिए फ्रेंड्स, मैंने जो है क्रीम डाला है और ये क्रीम लीची फ्लेवर का है। बस इसे इसी तरह से करना है और दूसरे हिस्से को इस पर इस तरह से स्टिक कर देना है। तो ये वीडियो अभी तक आपके साथ किसी ने शेयर नहीं की थी, मैंने एक्सपेरिमेंट किया। और इस तरह से केक के ऊपर देखिए फ्रेंड्स, जहाँ इसकी नीड हो आपको वहाँ पे रखना है। और साइज़ अब मैटर करता है कि साइज़ आपको कौन सा बनाना है। तो आप पाइपिंग बैग का जो जब आप ड्रॉप गिरा रहे हैं तो उस समय आपको बहुत सावधानी से गिराना है, शेप किस तरह से ले रहा है। और बैटर इसीलिए थिक होना चाहिए ताकि वो फैले नहीं और बहुत बड़ा ना हो। तो इस तरह से केक को मैंने तो फ्रेंड्स इस तरह से एक्सपेरिमेंट करके मैंने बनाया है ये खूबसूरत सा केक। और आप भी बनाना चाहते हैं इस तरह के केक तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कीजिए और ऑल का बटन जरूर दबाइए। बाय बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो में।